दातारम सर्वसंपदाम लोकाभिरामं श्रीरामं भूयो भूयो नमाम्मिहम अज अन्तक्रणत्यंत उल्लाश से समाधान से और कृतद्नेता से भरा हुआ है और पुरा विश्व भी आज भग्मान श्रीराम की प्रतिष्ठा से आलोकित होने का पर्व आर्म हो चुका है यह केवल एक मंदिर में एक मूर्ति की प्रतिष्ठा नहीं है यह इस देश की अस्मिता इस देश का स्वाबिमान और इस देश का आपनो इश्वास इसकी प्रतिष्ठा पांच सो वर्शों की प्रतिष्ठा के पश्चात यह संबग हो सका इसके जो अनेक कारण है उनके उपर तो आलोग हमारे सारे समारनी अभ्धागट डालेंगे ही मैं केवल एक काम के लिए यहां पर खड़ा हूँ छुटा सा काम कारण तो अनेक होते हैं लेकिन अनेक कारण मिलते मिलते आखिर वे एक विशिष्ट तर तक पहुँच जाते हैं और उस तर पर कोई महापुरुश्चम लोगों को उपलब्द होता है और उस विभूती के कारण युगपरिवर्तित हो जाता है इस प्रकार का परिवर्तन लाने के लिए अपने जीवन को साधना पड़ता है और इस प्रकार जीवन साधने वाले हमारे इस देश की परंपरा के अनेक महान रत्नों में आज हम लोगों को समय की आवश्चक्ता युग की आवश्चक्ता सनातन के अंतक करण की आवश्चक्ता के रूप में हमारे सम्मारणिय प्रधान मंत्री जी प्राप्त हुए है यह केवल इस देश का नहीं यह संपूर्ड विश्व का सवभाग्य है कि आज एक ऐसा राजदर्शिय हम लोगों को उप्राप्त हुआ आपके मंगल हातों से आज प्रतिष्ठा होने की बात थी वो सभाविक भी था वो होना ही था मित्रों लेकिन मुझे इस बात का आश्चर ही हुआ जब मुझे लग लग वीज दिन पूर्व समाचार में ले कि मानने यह प्रतिष्ठा के लिए स्वयम अपने लिए क्या-क्या अनुष्ठान करके सिद्ध करना चाहिए स्वयम को उसकी नियमावली आप लिख करके भेज़ें जस प्रकार का हमारे देश का अराज नेतिक माहौल है कोई भी आकर के किसी भी समय कुछ भी कर्म करके चला जाता है पूदगाटन हो चाहे पौधार उपन हो चाहे कुछ भी हो लेकिन उसके लिए मैं अपने को सिद्ध करूँ इस प्रकार की भावना कहा होती है यदि किसी ने पूछा तो मैं कहूंगा कि यहां होती है भगमान शीराम की प्रतिष्ठा करनी है भारते जीवना दर्शों के सरवोच्च आदर्श भगमान शीराम है और इन समस्त जीवना दर्शों की प्रतिष्ठा करने के समानी यहां की प्रतिष्ठा रही है इसलिए एक महान विभूती को ऐसे लगा कि मैं अपने को भी साध हूँ मैं कर्मना, मनसा, वाचा कर्मसे, मनसे और वानी से अपने को उसके लिए शुद्ध बनाऊं सिद्ध बनाऊं और उसका मारगत तपही है भगवत गीता ने कहा यद्न दान तपक कर्म न त्याज्यम कारे में वेतत तपसे ही विशेज परिशुद्धी होती है आज मुझे आपको बतलाने समय अंतक्रण गदगद होने की अनुभूती हो रही है मैंने तो कहा था हम लोगों ने महापुरुषों से परामर्ष करके लिखा था आपको केवल तीन दिन का उपवास करना है आपने ग्यारा दिन का सम्पूर्ण उपोशन किया हमने ग्यारा दिन एक बुक्त रहने के लिए का था उन्होंने अन्द का ही प्याग कर दिया महाभारत में कहा गया है अनशन ये सबसे बड़ा तप है अनशन और उसको उनके जीवन में साकार होते हुए मैंने केवल देखा नहीं मैं थोड़ा तारकिक हूँ आपकी परमपूजनिया माताजी से मिल करके मैंने उसको रीकनफर्म भी किया था कि आपका ये अभ्यास 40 परशों का है ऐसा तपस्वी कोई राक्त्रियनेता प्राप्त होना ये सामान्याबात नहीं है वे इन दिनों में हमने कहा था कि आपको विदेश प्रवास नहीं करना चाहिए क्योंकि साउअस्थर की क्दोश भी आते है विदेश प्रवास टाल दिया सांस्तरकिक देशों के इस दोशों के संभावना के कारण लेकिन दिव्य देशों का प्रवास ऐसा किया नासिक से आरंब किया गुरु आयूर गए श्री रंगम गए रामेश्वरम गए इन सारे स्थानों पर जाकर के वहां के परमानुओं को लेकर के और पूरी भारत माता के हर कोनों में जाकर के मानों वे निमंदन दे रहेते कि आईए दिव्य आत्माओं अयोध्या पधारिये और हमारे राष्टर को महान बनाने के लिए आशिरबाद दीजी हमने केवल कहता तीन दिनों तक आपको भूमी शयन करना चाहिए ग्यारह दिनों से आप भूमी शयन कर रहे हैं इस कड़कडाती थंड में इस प्रकार का शयन करना मित्रो ब्रह्माजी ने सुट्टि को निर्मान किया उस समय उन्होंने एक शब्द को सुना था भारत के संस्कृति का सबसे मूल शब्द है तप तप इती हमारे पूज गुरुदेव के गुरुदेव परमगुरुद कहा करते थे कांची के परमाचार जी महराज तपस्चरः मैं जब भी उसे मिलता था वे कहते थे तपस्चरः आज तपकी कमी हो गई है और उस तपको हमने साकार आप में देखा मुझे इस परमपरा को देखते हुए के बल एक राजा याद आता है जिसमें ये सब कुछ था और उस राजा का नाम चत्रपती शिवाजी महराज मित्रों लोगों को पता नहीं है शायद बेस्वायम जब मलिक आरजन के दर्षन के लिए शीशेलम के उपर गये तीन दिन का उपवास किया तीन दिन शीव मंदिर में रहे और महराज ने कहा कि मुझे राज्जन नहीं करना है मुझे सन्यास लेना है मैं शिवजी की अराधना के लिए जन्मा हूँ मुझे सन्यास लेना है मुझे वापिस मत ले जाईए इतिहास का वो बड़ा बिलक्षन प्रसंगा है उस प्रसंगा में उनके सारे जेट्थ मंत्रियों ने उनको समझाया और लौटा करके लाया कि यह भी आपका कार यह भगवत सेवाही है आज हम लोगों को उसी प्रकार के एक महापुरुश ऐसे प्राप्त हुए है जिसको भगवती जगदम्बा ने स्वयम हिमाले से लौटा करके बेड़ दिया कि जाओ भारत माता की सेवा करो तुम्हें भारत माता की सेवा करनी है मैं अपने को कभी सद्धा रखने के बारे में भावक नहीं पाता हूँ लेकिन कुछ स्थान ऐसे होते हैं जहांपर आदर के साथ अपना मस्तक अपने आप जुग जाता है ऐसा एक स्थान हम लोगों को उच्च पदस्ति स्तराजर्शी ने जब दिखाया तो मुझे चत्रपती शिवाजी महाराज के गुरु समर्थ रामदा स्वामी महाराज की याद आ गई उन्हें शिवाजी का वड़न किया निश्चयाचा महामेरू निश्चयाचा महामेरू बहुत जनासी आधारू अकंडस तितिता निर्धारू श्रीमंत योगी हम लोगों को आज एक श्रीमंत योगी प्राप्त हुआ आज मैं यहाँ पर केवल इसलिए खड़ा हूँ कि इतले तपस्या के पश्चात इन सारे महात्माओं की अनुमती लेकर के और उनके आशिरवाद लेकर के उनका यह तप पूर्ण करने के लिए उसकी सांगता के लिए उनको चरणामृत दिया जा रहा है आप सब की सहमती हो तो आप सब लोग ओंकार का घोश करके मुझे सहमती दे अपना उस्पुआस पूर्ण कर रहे हैं माननी प्रधान मुंत्र जी ग्यारा दिवसी उपुआस को वो पूर्ण कर रहे हैं मैं श्रीराम जनम्भु मीति उर्थ छेत्र के अध्यक्ष पूज्य महंत निर्थ्यकपालदाजी महराज मनिराम छावनी अयुद्ध्यक श्री महंत के चरणों में निवेदन करता हूँ आशीर वचन के लिए